मद्धिपिदेश और तेलंगाना ATS की टीम ने भोपाल और चिंद्वारा में दबिश देकर 11 लोगों को गिरफतार किया है। इनके कटरपंथी इसलामिक संगटन हिस्बो तहरीर से जुड़े होने के सबोत मिले हैं। देश भर में अच्यूटी के कुल 16 सदस्यों को गिरफतार किया गया है। गिरफतार लोगों में भोपाल गैस्तरास्दी एक्रिविस्ट का रिष्तिदार भी शामिल है। जिसमें जिम ट्रेनर, इंजिनियर से लेकर टीचर भी संगटन से जुड़े हुए हैं। हिस्बो तेहरीर का मुख्याले लंडन में है। 11 लोगों को गरफतार कर लिया है। संगटन से जुड़े सभी गरफतार आरोपी गोपनिय तरीके से जंगलों में कैम्प लगाकर निशाना लगाने की प्रैक्टिस करते थे। इन कैम्पों में ट्रेनर हैदराबाद से आते थे। गुचुत तरीके से धार्मिक सभाय भी लगाई जाती थी। इन में भड़काओ, तक्रीरे और जिहादी साहित्य बाटा जाता था। मद्रपदेश के ग्रेवंत्री डॉक्टर नरूता मिशा ने कहा कि पकड़े गए हुटी सदस्यों के पास से आपत्ती जनक साहित्य भी बरामद हुआ है। इस सम्मंध में काफी समय से इन्पुर्ट मिल रहा था। इसके बाद यह कारवाई की गई है। यह संगठन शरियत कानून लागू करने के लिए किसी भी हद तक जाने और हिंसा करने में विश्वास करता है। मुपाल के दस लोग और सिंदवाडा के जो ठीक मेटी हैं जो पाइच्जियों के लोग हैं उनको उन्दीस तारिक तक का रिमांट पर लिया गया है। पाँच लोग हैदराबाद में करतार के लिए उनको लेकर के पुलिस पार्टी रवाना हो गई है मुपाल के लिए वो पाँच भी मुपाल आएंगे शीवरी। काफी जाच के बाद में इनका जो फंडिंग का होता है उसकी भी जंबीता से जाच की जा रही है कि फंडिंग कहां से इनको आ रही है उस सारे में उस देखे जा रहे हैं। चिंदवड़ा और हैदराबाद से पकड़े गए आरोपियों को जल्द ही ATS अफसर ट्रांचिट रिमांड पर लेकर भुपाल लाएंगे। मदप्रेश पुलिस से जुड़े अफसरों ने बताया कि पकड़े गए आरोपि पेशे से शिक्षक, सौफ्टर इंजीनियर, कोचिंग टीचर, जिम ट्रेनर, आटो ड्राइवर, कम्प्यूटर, टक्निशिन और मजदूर है। वोपाल से गिरफतार है, एचिवटी के दस दस्यों को मदप्रेश एटीएस ने कोट में पेश किया है। यहां एटीएस ने इन सभी को रिमांड मागे है। कोट ने रिमांड मंजूर करते हुए 19 माई तक एटीएस को पूश्टाश के लिए सौप दिया है। मतिप्रदेश की महिलाओं के आर्थिक सशक्ति करण के उद्दिश से समवेधन शिल मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चोहां द्वारा मुख्यमंत्री लारली बहना योजना का उपहार सभी पात्र महिलाओं को दिया गया है। इसके तहद उन्हें प्रतिमाह एक हजार रुपे दिये जाएंगे। ये राशी सीधे उनके बैंक खातों में पहुँचाई जाएगे। योजना की प्रत्रिया बेहसरल और निशुल को है। योजना से जुड़ने के लिए बहनों को कहीं भटकने की आवश्यक्ता भी नहीं है। 10 जून को पहली किस्त बेहनों के खाते में आजाएगी एक हजार रुपे या की पहली किस्त। वो खबरें जो आपके काम की है। वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है। हर आम और खास से चुड़े मसले। हर मसले का सटीक विश्लेशन। हम करते हैं सट्यका अनवेशन। तखल नीउज आपके हक्त में। आप देख रहे हैं तखल नीउज।